प्रोग्रेस कार्ड के कुछ अंकों से हम स्मार्ट नहीं बनते हैं। रियल ज़िंदगी में टॉम ने जैसे कुछ किया है, उससे वो कितना स्मार्ट बना है, ये इस स्टोरी से देखने को मिलेगा। लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चलिए देखते हैं। तो चलिए अब हिंदी में भी देख लेते हैं Tom Paints The Fences. तो यहाँ पे देखिए सैटरडे की मॉर्निंग है, समर का सीज़न है और पूरा जग है ये ब्राइट और फ्रेश हो गया है। ऐसे में लाइफ कैसी होनी चाहिए? चेयरफुल होनी चाहिए। और एक सॉन्ग है हमारे हार्ट में, हमारे इसमें, हमारे फेसेस पे, हम जो भी काम करेंगे उसके साथ ये सारी चीज़ें होती रहती है हमारे दिल में, हमारे मन में। लेकिन टॉम, टॉम सॉयर नाम का जो बेटा बच्चा है वो बड़ा ही अनहैप्पीली घर में बैठा हुआ है। उसने आज स्कूल में भी नहीं गया है और उसकी फाइट के कारण उसे पनिशमेंट मिली है कि उसकी आंटी ने उसे बोला है कि आपके घर के आजू बाजू में जितनी भी फेंसेस है उसको वाइट वॉश करना है। अब टॉम आ गया वाइट वॉश हाथ में बकेट भर के लेके, उसको अब चूना लगाना है। तो देखना शुरू कर दिया है वो। और बाप रे, ये इतना बड़ा इसको लगाना है। वो धीरे धीरे थोड़े थोड़े डॉट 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 डाल के चलो है। तभी उसे जिम अपना फ्रेंड दिखाई दिया। जिम भी शायद कहीं जा रहा था, उसके हाथ में बाल्टी थी, इसका मतलब वो पानी लेके नहीं, वो गाना गा रहा था। तभी जिम, ए जिम, क्या पानी भरने जा रहे हो? वाइट वॉश करने के लिए हेल्प करो। तो जिम बोलता है कि नहीं रे टॉम, अगर मेरी बुढ़ी मिस यूज जैसे है उसने देख लिया तो बस उसने मुझे बोला कि जल्दी से पानी लेके आओ और को-, कोई भी तुम्हें पागल बनाएगा उसके पागलपन में मत आना। हाँ तो मैं नहीं, मैं अपना अपना काम करूँगा और तुम तुम्हारा तुम्हारा काम करो, मैं तुम्हारा नहीं सुनूंगा। उसने मुझे ऐसे बताया है। अगर उसने मुझे देख लिया, मैं उन्हें तुम्हारा मदद किया वाइट, वाइट वॉश करने के लिए, तो बस। अरे जिम इधर तो आओ, ऐसा टॉम उसे कहने लगा। उसे दिखेगा थोड़ी है। अरे बात तो करो मुझसे, देखो वो बकेट मुझे दे दो। हाँ मैं क्या करता हूँ, एक मिनट में जाता हूँ, एक मिनट में वापस आता हूँ और उसे पता भी नहीं चलेगा कि मैंने तुम्हारी मदद की है। हम्म, नहीं बाबा, हम्म, टॉम देखो, मैं, मैं नहीं बाबा, मैं डरता हूँ। अगर मुझे उन्होंने इतना बोला है और मैं तुम्हें मदद करूँगा ना, बिल्कुल नहीं। जी मेरे पास मार्बल्स है, हाँ वाइट कलर की जो एली वो जो मार्बल होती है ना, ये मैं तुम्हें दे दूँगा। और उसने ऐसे बोल के पॉकेट में से जो मार्बल्स है गोटियाँ वो निकाले हैं। वो बच्चे खेलते हैं ना, उसको देखने के बाद रियल में जिम के मुंह को ऐसे पानी आ गया था। लेकिन वो अपनी म-, जो बुढ़िया है उससे इतना डरता है कि वो सोच ही नहीं सकता है।
उसने बोला, ये देखो मैंने तो तुमको दिखाया है ना, जल्दी से आ जाओ, मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ, तुम भी मेरी हेल्प करो। जिम जिम मुझे पता है तुम्हें ये मार्बल चाहिए। उसने बकेट को नीचे रख दिया और वो अब बोलने के लिए शुरू हो गया। तभी जो टॉम है वो टॉम ने अपने जो शूज़ सॉक्स है वो निकाल के उसे अपने टो दिखा दिया कि वो कैसे खड़ा रहता है। तभी उसकी आंट जो है पॉली वो जल्दी से बाहर आ गई। आने के बाद वो बोला ही था, आंटी ने बोला था करके, आंटी ने स्लीपर्स निकाला और उसको मारते मारते भगा दिया वहाँ से। उन्होंने टॉम की तरफ देखा भी नहीं, टॉम है ना वाइट वॉश करने में बिजी था। तभी मुझे पता ही था टॉम तुम ऐसे ही हो, तुम ऐसे ही काम करो, ऐसे बोल के वो आंटी वहाँ से गुजर के चली जाती है। अपने पैरों में स्लीपर्स भी नहीं पहनती वो, और वो चली जाती है। उसको पता रहता है ये टॉम कितना स्मार्ट है, वो अपनी काम कराने के लिए कुछ भी कर सकता है। यहाँ पे देखिए इसके साथ टॉयज़ भी है, मार्बल्स भी है, पैसे भी है। हाँ हाँ वेरी गुड, इससे तो मैं बहुत सारे अच्छे से इसे काम करा सकता हूँ, उसने ऐसे सोचा। लेकिन ये वाइट वॉश करने के बाद मुझे थोड़ा सा फ्रीडम मिलेगा, ऐसे वो सोच रहा था। आ, मैं बॉयज़ को इससे ख़रीद नहीं सकता, मुझे और कुछ आइडिया करनी पड़ेगी, ऐसे वो सोचने लग गया टॉम। फिर बाद में उसने वाइट वॉश करना शुरू कर दिया। अपना काम करने में वो मग्न हो गया था। वहाँ से बेन बेन रॉगर जो है ये थोड़ा सा जम करते हुए उछलते कूदते हाथ में एप्पल लेके उस एप्पल को खाते खाते दूर से ही उसने देखा, हाय हाय टॉम को पनिशमेंट मिली है, हम्म, मुझे तो कोई पनिशमेंट नहीं है। वो एप्पल का एक एक बाइट ले रहा था, चूस रहा था, खा रहा था, आवाज़ कर करके कर करके, और उसे मज़ा आ रहा था। टॉम जो है वो काम करता है और वो खुद खा रहा है। लेकिन टॉम देखो, टॉम उसकी तरफ बिल्कुल नहीं देख रहा है। वो उसे बोला, हेलो, शायद तुम कुछ ट्रबल में हो, कुछ आंसर क्यों नहीं दे रहे हो? लेकिन टॉम बिल्कुल नहीं, वो ऐसे दिखा रहा था जैसे कि वो कोई आर्ट कर रहा है और वो ड्राइंग कर रहा है, कलर दे रहा है अपने अपने जो स्केच है उसको। बहुत नखरे चालू थे। बेन तभी उसके पास आया, वो बहुत हैरानी से वहाँ पे देखने लगा। एक्चुअली उसके हाथ में जो बेन के हाथ में जो एप्पल था वो देख के तो उसे मुंह को पानी छूट गया था, लेकिन क्या करेगा। लेकिन ऐसे दिखा रहा था कि बहुत कंसंट्रेशन के साथ टॉम अपना काम कर रहा है। बेन ने उसे पूछा, हेलो हेलो, मुझे तुम नोटिस भी नहीं करते हो? तब टॉम ने बोला, मैं तुम्हें क्यों देखूँ, मेरा अपना काम है ना। तो वो बोलता है कि बेन बोलता है कि मुझे स्विमिंग करने जाना है, लेकिन ये जो तुम्हारा काम चालू है वो मैं देखने के लिए यहाँ पे बेकरार खड़ा हूँ। बे मुझे भी ऐसे ऐसे लग रहा है कि मैंने तुम्हें कुछ हेल्प करना चाहिए। तो ये बोलता है मैं तुम्हें क्यों बुलाऊँ? हम्म हाँ तो क्यों क्यों ना बुलाओ, ऐसे बेन उसे बोलता है। अरे हाँ पर मेरे को ये बहुत अच्छा लग रहा है, मैं टॉम सॉयर हूँ और ये मुझे सूट करता है। तो बेन बोला हाँ बराबर है, ये सारी चीज़ें तुमको ही सूट सूट करती है ना ऐसी वाली चीज़ें, लेकिन अगर तुम मुझे बोलोगे तो मैं मुझे भी ये अच्छा लगेगा करके। लेकिन वो उसे पता था इतना जल्दी मान गया तो ये भी बेन अपने हाथ से निकल जाएगा, इसीलिए वो ना एक भी चांस मिस नहीं करना चाहता था। और वो बहुत कंसंट्रेशन के साथ कोई आर्ट को कोई कला को जैसे पेंटिंग करते हैं वैसे कर रहा था। उसे पता था कि बेन में बेन के मन में अभी इसको काम के लिए इंटरेस्ट जाग चुका है और वो इंटरेस्ट अगर मैंने अभी जल्दी से उसको हाँ बोल दिया करने के लिए तो वो बाद में निकल जाएगा। तभी उसे पता था कोई भी चीज़ करने के लिए अगर किसी को हम हाँ बोलेंगे, उसके पीछे लगेंगे तो काम करने के लिए कोई रेडी नहीं होता है। लेकिन जब हम हमारा काम करते रहते हैं तो सामने वाला करना नहीं है फिर भी वो करता रहता है। यहाँ पे भी वैसे हुआ, बेन अपने मुंह में एक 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 एप्पल का टुकड़ा चूस रहा था, खा रहा था और वो बार बार टॉम की तरफ देख रहा था। टॉम जैसे आ, वो अपने अच्छे से हाथ से देख देख के अच्छे से पेंटिंग कर रहा था, ये देखने के बाद उसे भी ऐसे लग रहा था कि उसने भी ऐसा वाला काम करना चाहिए। उसे उसमें स्फूर्ति आ गई थी, उसे ये एप्पल खाने में मज़ा नहीं आ रहा था और उसने उसे बोला कि रुक जाओ, मुझे भी थोड़ा सा करने दो ना। तब बेन जो है उसने ऐसे बोलने के बाद वो बोला नहीं नहीं नहीं, मेरी आंटी जो है ना वो वो ऐसे देखेगी तो वो मुझे डांटेगी, देखो उनको बहुत अच्छे से परफेक्टली चाहिए, तो मुझे नहीं लगता है अगर ये सामने वाला होता, पीछे वाला होता तो ठीक था, लेकिन सामने वाला है और बहुत कंसंट्रेशन के साथ ये काम करना पड़ेगा। और तुमको तो पता है लोग हज़ारों लोग इसे देखेंगे और देखने के बाद बोलेंगे ये किसने किया है, तो जस्ट टॉम ने किया है। देखो मैं बहुत अच्छे से करूँगा, बेन उसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहा है, थोड़ा सा तो मुझे करने दो, मैं करके दिखाता हूँ ना, अच्छा लगा तो तुम मुझे करने देना। टॉम टॉम मेरी जगह पे तुम, तुम्हारी जगह पे मैं, ऐसे, और आंटी को पता भी नहीं चलेगा। वो ऐसे बार बार बेन उसको रिक्वेस्ट कर रहा था। देखो जॉम है ना, जिम है ना, वो जिम भी आया था, लेकिन उसके आंटी ने भी देखो मैं किसी को ये वाला चांस नहीं दे सकता क्योंकि तुम्हें पता है ना मैं एकदम फिक्स हूँ यहाँ पे और मुझे ये सब चीज़ें करना मतलब बहुत, मुझे नहीं पता है तुम करोगे क्या नहीं करोगे, ऐसे टॉम उसे बोलता है और फिर से अपने अपना काम करना शुरू कर देता है। तो वो बोलता है कि देखो मैं बहुत केयरफुली के साथ ही इसको ट्राई करूँगा, लेकिन प्लीज़ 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 मुझे करने दो ना। एक काम करता हूँ, ये जो मैंने एप्पल है ना इसका थोड़ा सा भाग मैं तुम्हें दे देता हूँ। तब टॉम बोलता है कि नहीं मुझे डर लगता है बहन, नहीं नहीं तुम अच्छे से करोगे कि नहीं पता नहीं, देखो मेरे हाथ में एप्पल है ना, ये पूरा का पूरा तुम ले लो, और ये बोलने के बाद अब टॉम ने तुरंत अपने हाथ का ब्रश उसका हाथ दे दिया। उसका फेस तो देखने लायक था, उसको ना बहुत अच्छा सा, बहुत बहुत अच्छा फील हो रहा था। उसने वो एप्पल को तुरंत ले लिया, बेन ने ब्रश को ले लिया, वो पागलों की तरह उस फेंसेस को बहुत अच्छे से पेंट करने लगा और टॉम यहाँ पे मस्त से पास में ही खड़ा था, एक बैरल उसके ऊपर बैठ गया, एक पैर ऊपर एक पैर नीचे और सर के ऊपर टोपी है और धीरे धीरे एप्पल को मज़े लेके खा रहा था। और वो लड़का बहुत अच्छे से वाइट वॉश कर रहा था जैसे कि कोई कला है। अब देखो बेन जो है ये पूरा करते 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 टायर्ड हो गया था, लेकिन फिर भी टॉम उसे इतना मोटिवेट कर रहा था और काम करने के लिए मजबूर कर रहा था। उसके बाद धीरे धीरे बिली, फिर बाद में जॉनी, ऐसे करते करते इन सब लोग जो भी वहाँ पे स्विमिंग के लिए आ रहे थे, सारे बॉयज़ के हाथों में धीरे धीरे करके उसने पेंट थमा दी थी और ऐसे करते करते पूरा फेंसेस को उसने मॉर्निंग के टाइम में ही ये सारी चीज़ें कर ली थी। तो इतना टॉम जो है वो बहुत स्मार्ट है। आंटी बाहर आई, ओ माय गॉड, ये आज कैसे हो गया? मेरी जो आजू बाजू में जितनी भी फेंसेस है सबको वाइट वॉश हो गया है। ओ माय गॉड टॉम, तुमने बहुत अच्छे से वर्क किया है। मुझे तो मुझे खुद को शर्म आ रही थी कि ये ये कैसे मतलब करेगा कि नहीं करेगा, लेकिन टॉम तुमने तो बहुत अच्छे से बहुत अच्छे से ये काम किया है। मैंने देखो, मैंने सभी कॉल विलेज के लड़कों से ये काम करा लिया है, ऐसे टॉम ने बोला। ये स्टोरी आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, comment कीजिए। धन्यवाद पूरा देखने के लिए।